नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel total ज्ञान में। दोस्तों, आचार्य चाणक्य जी एक बहुत बड़े विद्वान थे और उन्होंने अपनी नीतियों के बदौलत चंद्रगुप्त मौर्य को राजा की गद्दी पर बिठा दिया था। और दोस्तों, आचार्य चाणक्य जी ने अपनी Chanakya नीति में जो भी लिखा, आज के वक्त में वो सौ प्रतिशत सच साबित हो रहा है। और दोस्तों, आचार्य चाणक्य जी ने अपनी Chanakya नीति में मनुष्य को सफल बनाने के लिए भी कुछ उपाय लिखे हैं। अगर कोई मनुष्य उन उपायों को कर लेता है तो वह करोड़पति बन सकता है। जी हाँ दोस्तों, आचार्य चाणक्य जी एक बहुत बड़े विद्वान थे और वह एक अच्छे नीतिकार भी थे। दोस्तों, आचार्य चाणक्य जी बताते हैं कि अगर कोई पुरुष महिला का यह अंग दबा देता है तो वह करोड़पति बन सकता है। जी हाँ दोस्तों, वह एक ऐसा महिला का कौन सा पवित्र अंग है जिसे दबाने के बाद आप करोड़पति बन सकते हैं। उस पवित्र अंग के बारे में जानने के लिए Video के आखिर तक बने रहिए। दोस्तों, आचार्य चाणक्य जी अपनी Chanakya नीति और वास्तुशास्त्र के अनुसार बताते हैं कि अगर आप करोड़पति बनना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि गरीबी आपके द्वार को छोड़ दे और आपके घर में हमेशा खुशियां और पैसा आता रहे, तो आप रात को सोते वक्त महिला की नाभि को दबा दीजिए। जी हाँ दोस्तों, अगर आप रात को सोते वक्त महिला की नाभि को दबा देते हैं तो दोस्तों आचार्य चाणक्य जी बताते हैं कि ऐसा करते ही आपको कुछ ही दिनों में इसका रिजल्ट दिखने लगेगा और आपको ऐसा महसूस होगा कि अब आपके घर की गरीबी आपके घर को छोड़कर जा रही है और देखते ही देखते दोस्तों आप करोड़पति भी बन सकते हैं। दोस्तों, आज के Video में बस इतना ही। Video पसंद आया तो Video को लाइक कीजिए और दोस्तों अगर आप आचार्य चाणक्य जी की बातों को मानते हैं, उन पर यकीन करते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में आचार्य चाणक्य जी जरूर लिखिए। और दोस्तों अगर आप ऐसे ही ज्ञान से भरे और Chanakya नीति से भरे Video देखना चाहते हैं तो आप हमारे YouTube channel total ज्ञान को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद दोस्तों।